बात्षीत के लिए मध्या प्रदेश की गलियां सी dwelling हो चुकी हैं नेताओं के अपने अपने वादे अपने अपने दावे हैं और इन सभी के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर भी जारी है इस बीच शुरू हो गया है नेताओं के बीच चुनाविय अखाडा रणनीतिक कौशल क्षेतर की राजनीती में व्यक्तिगत आरोब भी खूब लगाए गए जिसके बाद पलटवार के जवाब भी आए और निजी जिन्दगी पर भी आरोब लगाते दिखाई दिये ने था प्रदेश की गलियां हुई सियासी आरोब प्रत्यारोब का दौर हुआ शुरू शुरू हुई जुबानी टशन MP में किसको टेंशन? मध्य प्रदेश में सियासी बिसात बिची तो सभी नेताओं ने एक दूसरे पर आरोब प्रत्यारोब का दौर शुरू कर दिया प्रदेश की गलियारों में नेताओं का आना जाना शुरू हो किया है जुनता के बीच भरोसे के पर्चे बांटे जाने लगे हैं इतना काफी नहीं था तो लोग एक दूसरे पर कई मुद्दों को लेकर आरोब लगाने लगे हैं आरोपों की आग ऐसी भब की कि ये बुझ ही नहीं पाए शुरूवात बीजेपी के अध्यक्ष वीडी शर्माने की जिन्होंने कमलनाथ को 84 के दंगे का दूशी खरार दे दिया या आरोप ठंडे भी नहीं पड़े और पूर्व मुख्यमंतरी दिगविजय सिंग ने अगर के माननी विधायक हिंदू तिवारी जी का पीडियेस का पूरा व्याफसाए गरीवों को मिलने वाला अनाज 50 से 60 पृतिशत जो है बजार में बिख रहा है उधर दिगविजय सिंग ने आरोप लगाये तो इधर बीजेपी युवा मोचा के पूर्व प्रदीश अध्याक्ष अभिलाश पांडे ने पूर्व वित्यमंतरी तारुन भनोट पर जमीन घोटालिक आरोप लगाया कमाई के बाद अपना मकान बनाते हैं और उनके साथ छलावा करने का काम जिस नाम से हुआ है वो नाम किस से जुड़े हुए हैं उनके आका कौन है अपने शिश्यों के नाम पर वो जमीन लेकर और फिर उसको उनके आका उनने लोगों को बेचा है बीजेपी ने जब कांगर्स विधायक पर आरोपों की जड़ी लगाई तो उन्होंने भी पलटवार किया और कहा कि जिसकी जैसी मानसिक्ता वैसी सोच होती है अगर मेरे उपर आरोप हैं तो जाच करवाली जाए कॉंग्रिस के जवाब के भावजूद बीज़ेपी नेता यही नहीं रुके बलकि बीज़ेपी ने साफ कहा कि कॉंग्रिस विधायकों ने जनता को छगने का काम किया और अपने आपको बचाने के लिए दिगविजे सिंग को आगे करके अनरगल बाते करते हैं आप लगातार प्रहार करने का काम कर रहे हैं भारतिय जनता पार्टी मर्यादित रहने वाला संगठन है हम मर्यादा का पालन करेंगे लेकिन कोई हमें छेड़ेगा तो उसे छोड़ेंगे नहीं सुना आपने बीजेपी नेता साफ कहते हैं हम मर्यादा का पालन करेंगे लेकिन कोई छेड़ा तो छोड़ेंगे नहीं हलाके इस मामले को लेकर राजनितिक दलों के अलग-अलग तर्क हैं इस मामले को लेकर बीजेपी सांसद राकेश सिंग ने कहा कि व्यक्तिकत आरोप चिनता की बात है राजनिती में कमर के नीचे वार नहीं किये जाते जिनता सबी को करना चाहिए दो बातें अलग-अलग है एक व्यक्तिकत आरोप कितना व्यक्तिकत है और एक वो व्यक्तिकत आरोप जिसके साथ भरष्टाचार या समाच जड़ा हुआ है दोनों में फर्क है लेकिन फिर भी मैं मानता हूँ कि कमर की नीचे वार नहीं होना चाहिए जहां समाच के साथ जड़ी हुए कोई बात है उस पर जरूर वो बात उजागर होना चाहिए लेकिन उससे हटकर केवल राजनीती करने के लिए व्यक्तिकत आरोप नहीं होना चाहिए बहराल विधान सभा चुनाव को अभी 6 महीने बाकी है और व्यक्तिकत और निजी आरोपों का दौर शुरू हो चुका है आने वाले समय में जैसे जैसे चुनाव नजदीक आएंगे आरोप प्रत्यारोप का दौर और भी देखने को मिलेगा लेकिन सवाल ये है कि क्या जनता इनके आरोप प्रत्यारोप में फंस कर कोई फैसला लेगी या फिर प्रदेश के विकास और अन्यमुद्दों को देखकर न्यूज एटीन के लिए जबलपुर से पवन पटेल के रिपोर्ट चुनावी बेला है बीजेपी और कॉंग्रेस की तैयारियां भी जोर शोर से चल रही है लेकिन अब मध्यप्रदेश की सियासत में तीसरे मोर्चे पर OEC की पार्टी की एंट्री होने वाली है तो क्या ये तीसरा मोर्चा और OEC की पार्टी भाजपा और कॉंग्रेस वारा लगाए जा रहे एड़ी चोटी के दम को लेकर कुछ खेल बिगाड़ने का काम करेगी चुनाओ में AIMIM की एंट्री से बदलेगा खेल कॉंग्रेस के वोट में सेंध लगानी की तैयारी किसे होगा फाइदा किसका होगा नुकसान प्रदेश में चुनावी 27 बिज गई है बीजेपी सत्ता दोहरानी की तैयारी कर रही है तो कॉंग्रेस को सत्ता में वापसी का अंतजार है लेकिन अब सत्ता की कुरसी के बीच एक दीवार खड़ी होने जा रही है ये दीवार है AIMIM की जो कॉंग्रेस और बीजेपी का खेल बिगाडने के लिए तैयार है OVC की पार्टी का दावा है कि वो 50 सीटों पर इंडिपेंडेट चुनाव लड़ेगी महियने सीटों पर तीसरे मोर्चे के साहियोगी दलों के साथ किला भेदने की तैयारी में है AIMIM के निता तो साफ कहते हैं कि कॉंग्रेस को वोट देना यानि बीजेपी को वोट देने के बराबर है क्योंकि कॉंग्रेस के निता जीत कर तो जाएंगे बीजेपी में ही तो क्या ये मन लिया जाए कि AIMIM की प्रदेश की सियासत में एंट्री से कॉंग्रेस और बीजेपी का नुकसान होने वाला है हलागि बीजेपी तो इस वाद से इंकार करती है और AIMIM को कॉंग्रेस की बीटीम बताती है बीजेपी का तो साफ कहना है कि कॉंग्रेस AIMIM के एंट्री करवा कर कितने भी रणनीती बना ले बीजेपी के खेले को भेज नहीं पाएगी तो क्या यह मान लिया जाए कि वैसी की पार्टी के मैदान में आने से कॉंग्रेस के लिए सत्ता की राह कठिन होने वाली है हाला कि कॉंग्रेस के अपने दावे हैं वो कमलात के वचनपत्र और 15 महीने की उपलब्दी को लेकर जनता के बीच जाने की तैयारी में है लेकिन क्या यह वचनपत्र और 15 महीने की उपलब्दी कॉंग्रेस को सत्ता की चाबी दिला पाएगी या फिर AIMIM की एंट्री इस चाबी से दूर कर देगी देखी कहीं कोई नुकसान की बात नहीं हम जा रहे हैं कमलात जी के वचनों के उपर हम जा रहे हैं 15 महीने की उपलब्दियों को लेके और हमें पूरा विश्वास है कि जिस तरह से संगठन का धाचा कमलनाज जी ने पूरे प्रदेश में खड़ा किया है मंडल, सेक्टर, भूत और खास तोर से एक-एक कारिकरताओं को वो टच कर रहे हैं तो हमारे कारिकरताओं पर हमें पूरा भरोसा है हमें किसी से डर नही हैं कोई चुनाओ लड़ ले कॉंग्रेस की सरकार 2 या 3 में बनने जा रहे हैं खैर सभी पार्टियों के अपने अपने दावे हैं बहराल देखना ये होगा कि तीसरे मोर्चे और अलग अलग सामाजिक संगठनू की प्रेशर को बीजेपी और कॉंग्रेस कैसे डील करती है और आगामी चुनाओ के लिए जीत का फार्मूला निकाल पाती है या नहीं निउस 18 के लिए भोपाल से वासू चौरे की रिपोर्ट और यहां एक छोड़ने से ब्रिक के लिए रुक रहे हैं